नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज अड़तालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। वर्तमान समय में ये सरकारी नौकरी में है, बड़े अच्छे पद पर है, मजिस्ट्रेट के पद पर है और आगे की ज़िंदगी के विषय में ये जानना चाहते हैं कि आगे की ज़िंदगी इनकी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, हाथ पर क्या बेहतर अवस्थाएं हैं और क्या बुरी अवस्थाएं हैं, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके सारे ही प्रश्नों का हम उत्तर करेंगे। ईश्वर की कृपा से इनको धन की कोई दिक्कत नहीं है और मेन कंसर्न इनका धन को लेके नहीं, जॉब सिक्योरिटी को लेके था, दूसरा आगे की ज़िंदगी को लेके था, कहीं कोई विशेष तकलीफ तो नहीं, कहीं कोई हेल्थ की इशूज थी नहीं, इशूज तो नहीं आ जाएगी, कहीं को और कोई बहुत बड़ी समस्याएं तो नहीं आ जाएंगी, शत्रु काफ़ी ज़्यादा पीछे लगे रहते हैं। तो उस विषय पर भी इनको जानना था कि आखिर इसकी क्या वजह है और इसके निराकरण हेतु हम क्या कर सकते हैं या इसको किस तरीके से हम देख सकते हैं, क्या कोई मुझे बहुत तकलीफ तो नहीं दे देगा। मतलब ये कुछ सवाल थे जो कि एक एज के बाद हो जाते हैं। मेन फ्यूचर को लेके था, भविष्य कैसा रहेगा, धन को लेके था, धन कितना आएगा। तो ये हथेली करोड़पति वाली है, बहुत ज़बरदस्त हथेली है। ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर पैसा जरूर कमाते हैं। अर्ली अर्ली एज से ये नौकरी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी ही ये कर रहे हैं। तो आइए एक एक करके इनके सारे ही चीज़ों को देखते हैं। और उससे पहले कुछ पॉजिटिव विषय पर अगर मैं बात कर लूँ तो इनके saturan mount पर triangle बना हुआ है और जो भी व्यक्ति सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत है, उनको सरकारी नौकरी चाहिए, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ चाहिए, उनके लिए वे ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि ऐस जिनके जिनके हाथ पर जो अवस्थाएं अगर आपके हाथ पर हुई या फिर किसी व्यक्ति के हाथ पर हुई तो आपको भी सरकारी क्षेत्र से धन लाभ अवश्य होगा। तो वो क्या था वो तो मैं आगे बताऊंगा, पहले एक एक करके पॉजिटिव चीज़ को समझने का कोशिश करते हैं। एक बहुत बढ़िया triangle है जो कि इनके शनि पर्वत पर बना हुआ है। कहते कहते हैं हम कि शनि पर्वत पर अगर त्रिभुज जैसी आकृति दिख जाए या चतुर्भुज दिख जाए या वी नुमा आकृति दिख जाए, ये त्रिभुज हो गया, ये हो गया चतुर्भुज, ये हो गया वी, इस प्रकार की आकृति में कोई भी आकृति saturan mount के आसपास आपको दिख जाए तो आप काफ़ी भाग्यशाली हैं। बल्क में पैसे आते हैं, बहुत ज़्यादा पैसे आते हैं और एक सर्टन आयु के बाद तो और पैसे आते हैं। मतलब आपके पचपनवें वर्ष के बाद तो पैसे आते ही आते हैं, क्योंकि ये पचपन वर्ष के बाद के योग को बता रहा है। लेकिन जब से ये बन जाए तब से आपकी ज़िंदगी पर पैसा आता है। किसी भी व्यक्ति के हाथ पर होगा तो अपने हथेली को खोल के देख लीजिए, वो काफ़ी भाग्यशाली हैं, नहीं तो ये अवस्थाएं उनके हथेली पर बनती ही नहीं।
एक बहुत बात, बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूं, अगर आप भाग्यशाली नहीं होते तो ये अवस्थाएं आपके हथेली पर अवस्थित होती भी नहीं। तो एक बहुत ज़्यादा लाभकारी अवस्था, एक बहुत ज़्यादा अच्छी अवस्था जो कि saturan mount पर बनती है और आपके ज़िंदगी पर धन लाभ हेतु ये बहुत कारगर, बहुत ही अच्छा माना जाएगा। तो पहला चीज़ आपने देख लिया, एक बहुत अद्भुत योग आपने देख लिया, समझ लिया। इसके उपरांत भी चीज़ें इनके हथेली पर पॉजिटिव वे में है। इनके जीवन रेखा पर ना प्रगति के योग है, निरंतर प्रगति का योग जो कि लाइफ में तरक्की को बताती है और आगे भी इनकी प्रगति के योग चल रही है। इसको हम कहते हैं प्रोग्रेस लाइन। ये ज़िंदगी पर प्रगति कराता है, प्रोग्रेस कराता है, आने वाले अचीवमेंट्स को बताता है, आने वाले सफलताओं का परिचय कराता है। तो एक बेहद शानदार शानदार प्रगति के योग जो कि इनके हथेली पर अवस्थित है। इसके उपरांत एक बहुत शानदार मार्स लाइन, इसको हम मंगल रेखा कहते हैं। ये जिस भी व्यक्ति के हाथ पर रहता है, ऐसे व्यक्ति को, ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर प्रोटेक्ट फील करते हैं। मतलब कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति पराक्रमी होते हैं, दीर्घायु होते हैं, क्योंकि लाइफ लाइन के ही समतुल्य, ये आपकी जीवन रेखा इसी के समतुल्य ये रेखा बनती है और जिस भी व्यक्ति के हथेली पर होगी तो वो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली होते हैं, इसमें भी बिल्कुल संदेह नहीं है। तो ये बहुत ही अद्भुत पॉजिटिविटी थी। इसके उपरांत इनकी भाग्य रेखा शुरुआती दौर से बहुत कारगर नहीं थी, लेकिन एक आयु के बाद तो बहुत ज़बरदस्त रही है। छत्तीस वर्ष की आयु के बाद बहुत बढ़िया रही है और आगे भी भाग्य रेखा इनकी चल रही है बहुत ही अच्छे अमाउंट पे। सूर्य पर्वत पर ये जैसे वीनुमा आकृति जो कि ज़िंदगी के लास्ट में था, या दो ब्रांचेस कह लो आप, लेकिन मुझे प्रॉपर ये वी दिख रहा है। तो आने वाले समय में सफलता को बताती है, चालीस वर्ष के बाद की उन्नति को बताती है। और इनके सूर्य पर्वत के पर भी ना triangle बना हुआ है, तो ये प्रॉपर्टी के सुख को बताती है, उच्च स्तरीय प्रॉपर्टी के सुख को बताती है। तो इस केस में जातक की ज़िंदगी पर प्रॉपर्टी का सुख मिलता ही मिलता है। इसके उपरांत एक बुद्ध रेखा देखो, यहां से कहां से चल रही है, यहां से दिख रही है जाके। तो बुद्ध रेखा बहुत विजिबल नहीं है, लेकिन ये बुद्ध रेखा है, इसके अच्छे फल आते हैं लाइफ में, इसके बहुत शानदार फल आते हैं। जिंदगी पर पैसा आता है, जिंदगी पर बढ़िया पैसा आता है, ये इस बात का परिचय कराता है, जो कि इनके लिए काफ़ी स्पष्टता के साथ बता रही है और समझा रही है। चलो जी, ये चीज़ आपने देख लिया, समझ लिया। इसके उपरांत और भी पॉजिटिविटी है, जैसे बुद्ध पर खड़ी रेखा है, और भी नाना प्रकार की पॉजिटिविटी है। मैं आपको बताना चाहूँगा पॉजिटिविटी में क्या है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। पॉजिटिविटी में ना इनके हाथ पर ग्रह, ग्रह दृष्टिकोण से भी ना चीज़ें बड़ी अच्छी दिख रही हैं मुझे। प्लानिटरी कंडीशंस की अगर मैं बात कर लूँ तो प्लानिटरी कंडीशंस के हिसाब से भी इनके चीज़ें बड़ी सेटिस्फैक्ट्री है, बड़ी अच्छी है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो सबसे पहले तो प्लैनेट्स को देख लो आप, सारे ही प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है। आपका शुक्र काफ़ी अच्छे कंडीशंस में है, दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त कंडीशन में है, लगभग लगभग प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशंस में है। तो ये राज्यों कारक अवस्था को बताती है, ज़िंदगी पर कंफर्ट्स को बताती है। ऐसे व्यक्ति कंफर्टेबल लाइफ बिताते हैं, ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर कंफर्ट को बिताते हैं, इस बात का परिचय कराती है। तो ये तो बड़ी स्पष्टता के साथ आपके लिए बता और समझा रही है।
और गुलाबी है ये धन को अट्रैक्ट करती है। जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से जातक की ज़िंदगी पर धन ज़रूर आ जाता है। ये इस बात का भी परिचय कराता है। तो बेहद शानदार पॉजिटिविटी आपके हाथ पर अवस्थित है। आपको ज़िंदगी पर सफल बनाते, बनाने हेतु ये बहुत ज़्यादा कारगर, बहुत ज़्यादा कारगर माना जाएगा। चलो जी जी, ये पॉजिटिविटी देख लिया। अगर आपको सच में नौकरी की प्राप्ति करनी है तो जितनी ज़्यादा पॉजिटिविटी आपके हाथ पर होगी उतने करीब आप जॉब के परे बढ़ेंगे। तो ये तो हो गई पॉजिटिविटी। अब थोड़ा नेगेटिविटी पर भी बात करते हैं। आपके हाथ पर पॉजिटिव चीज़ तो रहता ही रहता है, साथ ही साथ आपको नेगेटिव चीज़ पर भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि नेगेटिविटी से आप ज़िंदगी पर तकलीफ में जाते हैं, नेगेटिविटी आपको परेशान कर सकती है। तो नेगेटिविटी में मुझे क्या कुछ दिख रहा है? नेगेटिविटी में सबसे पहले मुझे देखा जुपिटर का यहाँ से दबाव। ये किस बात का परिचय कराता है? ये इस बात का परिचय कराता है कि ऐसे व्यक्ति स्ट्रगल रहता है इनके लाइफ में। ये थोड़ा स्ट्रगल प्रारंभिक समय से देखते हैं, ज़िंदगी भर स्ट्रगल्स रहता है आपके। पहला चीज़। दूसरा, कुछ धोखे प्राप्ति के योग को ये बता रहा था ये रेखा। तो तीसवें साल के आयु तक कुछ धोखे के योग को बता रहा है, कुछ पारिवारिक संदर्भ में हो सकता है या फिर कह लो कुछ दोस्त मित्रों के द्वारा हो सकता है। और ये जैसा बृहस्पति है ना, इसमें शत्रु हावी होते हैं, तो ये जुपिटर थोड़ा आपका घर पर है, तो इसके लिए आपको बेशक उपाय करना चाहिए। अब वो डिपेंड करता है कि आपके कुंडली में बृहस्पति मारक है अथवा योग कारक है। हम योग कारक ग्रह के लिए उपाय कर सकते हैं रत्न पहन के, लेकिन मारक ग्रह के लिए हमें कुछ और उपाय करना होगा। तो ये जुपिटर आपका गड़बड़ है, बेहतरीन है गड़बड़, जिसमें शत्रु पक्ष हावी हो पाएगा, शत्रु पक्ष आपको तकलीफ दे पाएगा, शत्रु आपको परेशान करेंगे। इसलिए आपको बहुत ज़रूरी है कि इस बृहस्पति का सही तरीके से डायग्नोसिस करके उपाय करें और एक अच्छा डायग्नोसिस के बाद ही जुपिटर का आप सही उपाय कर पाएंगे। तो ये चीज़ आपने देख लिया। दूसरा, आप काफ़ी इंडिपेंडेंट सोच के, ये भी एक नेगेटिविटी है। ऐसे व्यक्ति अपने हिसाब से चलते हैं, बहुत इंडिपेंडेंट होते हैं, ज़िंदगी पर हमेशा अपने हिसाब से चलना चाहते हैं। ये भी एक प्रकार की नेगेटिविटी है, ये भी एक प्रकार की परेशानी है। तो इस, इस संदर्भ में भी क्या करना चाहिए? इस संदर्भ में भी जातक को थोड़ा सा डिस्कशन करके ही कोई कार्य करना चाहिए। एकदम से इमीडिएटली कोई भी निर्णय ना ले ले, आप डिस्कशन करके ले और किसी पर भी ट्रस्ट ना कर ले आप। तो ये आपकी माइंड रेखा और जीवन रेखा में अलग अलग ऐसे व्यक्ति अपने मन के मालिक होते हैं। इसके उपरांत हल्की फुल्की राहु रेखा थी जो, जो कि बड़ी सामान्य रूप से थी। इसके विशेष नेगेटिव इंपैक्ट आपकी ज़िंदगी पर तो नहीं आते हैं, लेकिन अगर केयर नहीं किया गया तो नेगेटिव इंपैक्ट तो रहता है। बाकी डिस्टर्ब शुक्र वाला है, मूड स्विंग की प्रॉब्लम्स को बताता है। जातक का माइंड थोड़ा फ्लक्चुएट करता है, मूड स्विंग की प्रॉब्लम होती है, नाना प्रकार के दिमाग में चीज़ें चलती हैं, इस बात का परिचय जरूर कराती है। इसके उपरांत अगर मैं इनके हथेली पर देखूँ और क्या चीज़ है इनके नेगेटिविटी में, फिंगर के बीच में गैप है। जातक पैसा खर्चीले होते हैं, खर्च बहुत ज़्यादा करते हैं, हालांकि कमाई भी अच्छी होती है लेकिन खर्च भी करते हैं। तो मूल रूप से ज़्यादा खर्च करने की क्या आवश्यकता है? आपका कमाई है, ठीक है, बहुत चीज़ अच्छा है, कोई बात नहीं, लेकिन विशेषकर फालतू खर्च आप ना करें, कोशिश करें पैसा सेव करने का। तो ये कुछ इनके नेगेटिविटी थी। तीसरी कुछ इमोशनल है, आप काफ़ी भावुक है, ये भी एक नेगेटिव चीज़ को बता रहा है।
तो भावुक जो व्यक्ति होते हैं ना, वो व्यक्ति जल्दीबाजी में निर्णय अगर लेना शुरू कर दे तो ये हमेशा ही नेगेटिव निर्णय लेते हैं। तो निर्णय आप सही सा ले, निर्णय सोच समझ के ले, ये आपके लिए काफ़ी उचित रहेगा। अगर आप निर्णय सोच समझ के नहीं लेते हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल भी उचित नहीं रहेगा, अनुचित रहेगा। तो निर्णय को हमेशा कोशिश करना है कि सोचा समझा हुआ रणनीति के हिसाब से ले आप। तो ये तो हो गई इनकी बात, ये इनकी पॉजिटिव और इनकी नेगेटिव बात। अब इनका प्रश्न थे कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, कोई विशेष नुकसान के योग तो नहीं है। हालाँकि जब इस प्रश्न को मैंने सुना तो मुझे इनके हाथ पर एक नेगेटिव अवस्था दिखी। ये देखो भाग्य रेखा इनके आगे चल रही है, यहीं पर से दो लाइंस काटी हुई है इसको। ये अभी इनके 48 वर्ष की आयु है और एग्जैक्टली ये उनचास और 50 साल के आसपास ही काटी हुई है। तो बेहतरीन रूप से ये नेगेटिविटी है, ये बेहतरीन नेगेटिविटी है। इसके संदर्भ में आप नुकसान में जा सकते हैं पचासवें साल तक, क्योंकि भाग्य रेखा को किसी रेखा ने काट लिया और एग्जैक्टली ये फिफ्टी ईयर्स के आसपास है। तो ये उनचास भी हो सकता है और ये अड़तालीस भी हो सकता है, ये उनचास पचास भी हो सकता है। तो अब इसके लिए क्या करना है, इसके लिए मैं आपकी कुंडली का अध्ययन करूँगा, मैं बेहतर समय को देख लूँगा कि आखिर समय क्या है, आखिर हम इसको बचने हेतु तो क्या उपाय कर सकते हैं, क्योंकि आप भाग्यशाली हैं तभी अपने नेगेटिव चीज़ को देख के भी आप उपाय करने के लिए सक्षम हैं। नहीं तो बहुत से लोग को तो पता ही नहीं चल पाता कि उनकी नेगेटिविटी क्या है, उनके लाइफ में आने वाला समय तकलीफ देह है अथवा नहीं है। अगर आपका सही समय पर इलाज हो गया तो इसका ये अर्थ नहीं है कि आप दुर्भाग्यशाली हैं, आप भाग्यशाली हैं, क्योंकि ईश्वर भी चाहते हैं आपका सही समय पर इलाज हो। अब वो आप लापरवाही कर लो तो ये एक अलग बात है। तो ये एक नेगेटिविटी आपके हाथ पर जरूर है। इनके, इन्होंने मुझे फोर्स करके बहुत पूछा कि मुझे थोड़ा ठीक महसूस नहीं हो रहा है, तो इनर इंट्यूशंस तो आपका अच्छा है ही, सिक्स सेंस तो आपका अच्छा ही, तो मैं आप चिंता मत करो, मैं इसके लिए आपको बेहतर उपाय रिकमेंड कर दूंगा, बेहतर उपाय सजेस्ट कर दूंगा। अगर ईश्वर ने आपको हमारे से मिलाया है तो कुछ उद्देश्य से मिलाया होगा, तो वो उद्देश्य को देखते हुए समझते हुए मैं इसके लिए उपाय जरूर करने का कोशिश करूंगा। हाँ, एक नेगेटिविटी आपके आने वाले समय एक दो साल में है, इसके उपरांत कोई और नेगेटिविटी नहीं है। आगे की भाग्य रेखा भी प्रबल है, आगे और धन प्राप्ति के योग है, आगे और धन कमाई के योग है। ये बात भी आपके हथेली मुझे बड़ी गहराई पूर्वक बता रही है, बड़ी स्पष्टता के साथ बता और समझा रही है। चलो जी, चीज़ आपने देख लिया। अभी आपके जीवन रेखा से ना और भी जो आपके छोटे बड़े प्रश्न हैं उसको मैं क्लियर कर देता हूं और बताने का प्रयास करता हूं कि आपके आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। तो सबसे पहले चीज़ तो आप काफ़ी इंडिपेंडेंट सोच के बचपन से ही रहे हैं। हाँ, कुछ प्रगति के योग थे, लेकिन फिर भी स्ट्रगल रहता है पारिवारिक संदर्भ में, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स जातक की ज़िंदगी पर रहती है। इसके उपरांत मैं अगर आगे देख रहा हूँ तो यहाँ पर से इंडिपेंडेंट, मैं अठारह उन्नीस वर्ष की आयु से आप इंडिपेंडेंट हो गए। बीसवें साल में एक प्रगति के योग ज़रूर थे, फिर एक आपके लगभग लगभग ये तेईस तेईस साल के आसपास, तेईस चौबीस के आसपास एक नौकरी प्राप्ति के योग थे। हालांकि नौकरी तो आपके बीस वर्ष के बाद ही होने के योग थे।
तेईस चौबीस में एक प्रगति थी, उसके बाद हल्की हल्की प्रगति की रेखा थी, जो कि जितना ये कामयाबी एक्सपेक्ट करते उस हिसाब से नहीं होती, लेकिन फिर भी ज़िंदगी की गाड़ी चल रही होती है। ये भी इस बात का परिचय कराती है। हालांकि इस, इस एज को अगर मैं देखूँ, यहाँ तक ये एज ऐसे सिमिलरिटी, सिमिलरिटी के साथ चली है लगभग लगभग अड़तीस साठ तक। एक आपके चालीसवें साल में फिर एक तरक्की का योग बने फोर्टी ईयर्स के आसपास। फोर्टी ईयर्स के बाद निरंतर अच्छे प्रगति के योग आपके हाथ पर थे। और ये कंटिन्यू बेसिस पर ना आपके लाइफ लाइन पर ये मान के चल लो, ये अगर मैं क्लैरिटी के साथ बता दूं सिक्सटी ईयर्स तक तो कंप्लीटली है। सिक्सटी ईयर्स के बाद भी आपकी जीवन रेखा बहुत ही अच्छी है, लगभग सेवेंटी ईयर्स में तरक्की है। दो मुखी जीवन रेखा है, कुछ सेटलमेंट या फिर घर से दूर की उन्नति या घर से दूर का वास, जहां आपका नेटिव प्लेस होता है वहां आप वास ना करके कहीं दूर जाके बसते हैं, ये इस बात का भी परिचय कराता है। तो ये चीज़ हो सकता है। बाद बाकी जीवन रेखा पर कोई राहु रेखा नहीं है तो ये एक राहत की सांस है। लेकिन जब भाग्य रेखा पर हो, धन रेखा पर हो, तो जब धन की आगमन कम हो जाए लाइफ में या रुक जाए तो वो भी एक प्रकार की नेगेटिविटी होती है। तो कहीं ना कहीं हमें इस चीज़ का निराकरण कर लेना चाहिए अगर हमारे हाथ में है तो। कुछ चीज़ें हमारे हाथ में रहता है, कुछ चीज़ें हमारे हाथ में नहीं रहता है। हालांकि इस चीज़ को मैं देख के ये कह पा रहा हूँ कि ये आपके हाथ में जरूर है, तो आप इसका निराकरण करने हेतु एक अपने तरफ से इनिशिएटिव ले सकते हैं, बाकी मैं बता दूंगा। तो ये तो हो गई इनके हथेली पर ये वाली बात, बढ़िया बात, जहाँ से मुझे स्पष्टता के साथ चीज़ों को दिखा और इनके क्वेश्चंस को भी बड़ी गहराई पूर्वक समझा और मैंने बताने का कोशिश किया। अभी इनके हथेली का आप जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। ये रेक्टेंगल पाम में बड़े जिद्दी किस्म के इंसान होते हैं। एक बार जो मन में बात सेट कर गया फिर तो कर गया, फिर तो कर गया, फिर तो वही काम करेंगे। ये लगभग लगभग सारे प्लैनेट्स स्ट्रेंथ में, तो राजयोग कारक अवस्था जरूर है। जातक जिंदगी बड़ा कंफर्टेबिलिटी के साथ बिताते हैं, लाइफ में कंफर्ट रहता है, लाइफ में ऐशो आराम रहता है और एक समय के बाद अच्छा पैसा कमाते हैं, बढ़िया पैसा कमाते हैं। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है। जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से जिंदगी पर धन जरूर आ जाता है। पैसे की जब भी आवश्यकता हो जातक के पास पैसे अवश्य आ जाते हैं। गुलाबी अर्थ हथेली का वही अर्थ होता है, एक ज़बरदस्त थंब है तो एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। अंदर से हल्की फुल्की कमजोरी के योग दिख रहे हैं। बाकी आपकी प्रॉपर ये यवानुमा आकृति आपकी ज़िंदगी पर सपोर्ट को बताती है। जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। ज़बरदस्त आपके डिजायर्स का लाइन है। व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी, एक ज़बरदस्त थंब है तो एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। जातक का शानदार व्यक्तित्व होता है, जानदार व्यक्तित्व होता है। झुकना बिल्कुल भी इनको पसंद नहीं है, ये झुकना बिल्कुल भी ज़िंदगी पर नहीं चाहते, हमेशा कोशिश करते हैं ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का और ईमानदारी पूर्वक रहने का। तो बढ़िया थंब है। आपकी समझदारी के लूप काफ़ी अच्छे, व्यक्ति बहुत समझदार है, समझदार प्रवृत्ति से ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं। फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति को बताता है या खर्च ज़्यादा होता है। थोड़े इंट्रोवर्ट है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है। बाकी फिंगर पर खड़ी रेखा ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति दिल के बड़े अच्छे हैं।
दिल में किसी के लिए कोई किंतु परंतु नहीं है। हमेशा लोगों के विषय में आप अच्छा सोचते हैं, हमेशा अच्छा सोचते रहेंगे। ये छोटी है, ये बड़ी है, इंसान काफ़ी ज़्यादा हिम्मती है। ये टिंड करी अच्छी धार्मिक आशा, सैटर्न फिंगर लंबी है तो काफ़ी ज़्यादा मेहनती भी है आप। सूर्य फिंगर आपकी हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर बहुत प्रबल है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी प्रबल। ऐसे जातक की ना वाक पटुता बड़ी अच्छी होती है, चीज़ों को गहराई पूर्वक समझने का भी अच्छा इनको अंदाज होता है और समझाने का भी बड़ा अच्छा इनको तरीका पता होता है। फिंगर लंबे खड़े, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी का परिचय तो ये करा ही रही है। जातक बहुत समझदार मानसिकता के हैं, समझदारी पूर्वक आगे बढ़ते हैं और समझदारी पूर्वक आगे बढ़ना जिंदगी पर चाहते हैं। तो ये वाली बात हो गई क्लियर। अब मैं थोड़ा आगे चलता हूँ। यहाँ बृहस्पति, बृहस्पति है आपका कर पर, इसके लिए तो उपाय डेफिनेटली करना चाहिए। स्क्वायर है जो कि कहीं ना कहीं बत्तीस वर्ष के बाद ज़िंदगी को अच्छा बता रहा है। थोड़ी यश प्राप्ति में कमी है, थोड़े प्रारंभिक समय मानसिक तनाव रहे हैं मस्तिष्क रेखा की वजह से। बाकी कुछ आपके ट्रायंगल्स भी हैं तो कहीं ना कहीं जुपिटर की नेगेटिविटी दूर कर रहा है, लेकिन फिर भी ये जो है ना चपटा जुपिटर है ना, इंसान को परेशान करता है। कुछ धोखे के योग को बताता है, शत्रु पक्ष हावी होने की स्थिति को बताता है, लोग आपके पीछे लड़े लगे रहेंगे, कुछ पुलिस केस वगैरह, पुलिस के लफड़े वगैरह, इन चीज़ों को भी ये दर्शाता है। खैर आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, मैं आपके लिए बेहतर उपाय रिकमेंड कर दूंगा। बहुत हद तक मेरा प्रयास रहेगा कि आपको तकलीफ ना हो। बाकी ये सब कुछ प्रगति का योग थे, जुपिटर फ्लैट है तो इसका उपाय आपको करना चाहिए, नहीं तो शत्रु पक्ष अगर आप पर हावी हो जाएगा, आपके पीछे लोग लगे रहेंगे, तो ये भी कहीं ना कहीं चिंता का विषय जरूर है। उसके उपरांत अगर मैं देखूँ तो आपकी माइंड रेखा बहुत ज़बरदस्त है, दिमाग के तेज़ है आप, हृदय रेखा अच्छी है तो इमोशनल है नॉर्मल रूप से। बाकी आगे हृदय रेखा भी अच्छी है, विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं। और यहाँ पर से जो है ना एक लाइन ये दर्शाती है इंसान थोड़ा जल्दी इरिटेट हो जाते हैं। बाकी एक थोड़ी एक नेगेटिव रेखा जरूर मानी जाएगी, इसके लिए भी मैं आपको उपाय जरूर दूंगा, उपाय जरूर रिकमेंड करूंगा। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती है। और आगे वीनुमा आकृति, ये ट्रेड एक तो आपकी triangle नुमा आकृति जो धना कमाई को बताती है, यहाँ सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को इंडिकेट कर रही है। और उसके उपरांत आपकी ये थोड़ा डिस्टर्ब शुक्र वाली थी, मूड स्विंग को बताती है। लाइन ऑफ एजुकेशन कमाल है, व्यक्ति बहुत समझदार प्रवृत्ति के है, ज़िंदगी को कैसे जीना है, कैसे मैनेज करना है, ये इनको बेहतर पता है। सूर्य पर वीनुमा आकृति, भविष्य आपका उज्जवल है, वही एक दो साल का दिक्कत जो है इसके लिए मैं आपको उपाय दे दूंगा। बाकी आगे की सूर्य रेखा अच्छी triangle है, मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख को बताता है। यहाँ से भी एक स्क्वायर दिख रहा है मुझे जो महज अड़तीसवें वर्ष के बाद से सक्रिय था, तो छत्तीस से अड़तीस वर्ष के बाद आपकी ज़िंदगी पर प्रॉपर्टी का सुख आपको मिला होगा। सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। ये लाइंस बड़ा अच्छा, इंसान बहुत तेज़ है, दिमाग के बहुत तेज़ है, तेज़ी के साथ आगे बढ़ते हैं, सफलतापूर्वक ज़िंदगी पर किसी भी कार्य को कर लेते हैं। सन मरकरी अच्छा है तो अच्छे परिवार से भी होता है या अच्छा परिवार डेवलप करते हैं। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है, हाईली एनर्जेटिक हैं आप। ये भी एक कोई धोखे के योग थे तो आपको एक बार इसका उपाय जरूर कर लेना चाहिए, बृहस्पति का और ये जो नेगेटिव अवस्था ये।
बाकी दोनों मंगल बढ़िया है तो शत्रु परेशान तो करते हैं लेकिन कुछ बिगाड़ नहीं पाते। लेकिन फिर वही बात है, कितना दिन जब खराब समय आएगा और आप उसके बेहतरी के लिए उपाय नहीं करेंगे तो आपको दिक्कत तो हो सकता है। तो खैर कोई नहीं, छोटा मोटा उपाय कर लेना चाहिए और मैं कोशिश करता हूँ लोगों को घरेलू उपाय ही देने का। बाकी दोनों मंगल प्रबल है तो जिंदगी पर अच्छा करते हैं आप, पराक्रमी होते हैं और स्वस्थ रहते हैं, दीर्घायु रहता है। आयु को लेकर वैसे दिक्कत को ये नहीं बता रहा है। चंद्रमा प्रबलतम अवस्था में कुछ लाइन से आपके हाथ पर विशेषतम यात्रा को बता रहा है। जातक की जिंदगी पर पैसे की फ्लो बनी रहती है, लोगों से जुड़े हुए कार्य में सफलता, लोग बड़ा सम्मान करते हैं, बड़े अच्छी दृष्टि से देखते हैं। शुरुआती दौर से भाग्य रेखा का साथ ना होने की वजह से जातक की जिंदगी पर परेशानी। इसके उपरांत आगे भाग्य रेखा थी, बहुत विजिबल नहीं थी। अट्ठाईसवें के बाद भी एक मेजर चेंज था लाइफ में, लेकिन छत्तीस के बाद ज़्यादा मेजर चेंज था। एक दिक्कत आपके है पचासवें साल के आसपास, इसका उपाय कर लेना चाहिए। बाकी उसके बाद की भी भाग्य रेखा अच्छी है, भाग्य रेखा को लेकर परेशानी नहीं है। जीवन रेखा बहुत ही अच्छी, आयु दीर्घायु, आयु को लेकर वैसे सब दिक्कत नहीं है। जब भी लाइफ लाइन आपकी बड़ी स्मूथ हो तो आयु को लेकर ये बताती है कि जातक की आयु में कोई समस्याएं नहीं होती। खैर आयु को लेकर वैसे टिप्पणी ना मैं करता हूँ, ना मैं किसी को करने के लिए बोलता हूँ, क्योंकि आयु किसी भी व्यक्ति के हाथ पर नहीं है। एक मंगल रेखा आपके हाथ पर जरूर है, जो प्रोटेक्टिव रेखा है, जो आपको बचाव कराती है, चूंकि ये आपकी मंगल रेखा अड़तीस साल तक ही थी। उसके बाद तो आपकी आयु रेखा बड़ी अच्छी है, लेकिन प्रॉपर लग्जरी सुख के लाइन से वो तो मिलता है। थोड़ा स्ट्रेस रहता है शुरुआती दौर में, पारिवारिक स्ट्रेस भी रहता है, लेकिन शादी के बाद भाग्योदय होती है। शुक्र बहुत बढ़िया है, मनी मैनेजमेंट में प्रबल है, जातक की ज़िंदगी पर पैसा आता ही आता है। ये कुछ टेंशन के लाइन है, इंसान थोड़ा ज़्यादा सोचते जरूर है, ज़्यादा सोचा मत करो आप। मंगल वैसे प्रबल है तो केवल आप सोचते ही नहीं है, कार्य भी करते हैं, लेकिन हाँ थोड़ा सा इंसान वरीड हो सकते हैं। खैर कोई बात नहीं, इसके लिए आपको उपाय मिल जाएगा। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। आप व्यक्तिगत रूप से मैं इस तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।